वोट जिहाद करने वाले मौलाना Nomani से मिले महाविकास अघाड़ी के उम्मीदवार। महाविकास अघाड़ी उम्मीदवार फहाद अहमद ने voting से चंद घंटे पहले की नोमानी से मुलाकात। प्रदीप भंडारी ने शरद पवार, uddhav thackeray और Rahul Gandhi को किया बेनकाब। क्या महाराष्ट्र में वोट जिहाद को लेकर हो रही बड़ी साजिश? महाराष्ट्र में 20 नवंबर को voting होनी है, यानी कि कुछ ही घंटे बाकी है महाराष्ट्र में voting होने को। लेकिन इससे पहले देखने को मिलता है कि महाविकास अघाड़ी के नेता मौलाना Nomani से मुलाकात करते हैं। ये वही मौलाना Nomani है जिनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा था, जहां पर वो ये कह रहे थे कि महाविकास अघाड़ी के उम्मीदवारों को समर्थन दो और जो लोग BJP के उम्मीदवारों को वोट देते हैं उनका पूरी तरीके से सोशल बाइकॉट कर देना चाहिए, उनका हुक्का पानी बंद कर देना चाहिए। इस तरीके के बयान देने वाले मौलाना Nomani से मुलाकात करते हुए दिखाई दे रहे हैं महाविकास अघाड़ी के उम्मीदवार फहाद अहमद। आपको बता दें, दरअसल फहाद अहमद जो है वो समाजवादी पार्टी के नेता हैं, लेकिन फिलहाल वो शरद पवार की पार्टी एनसीपी की टिकट से चुनाव लड़ रहे हैं। और जब वो नोमानी से मुलाकात करने के लिए पहुंचे तो उनके साथ बॉलीवुड की एक्ट्रेस स्वरा भास्कर भी मौजूद रही। बाकायदा फहाद ने सोशल मीडिया पर यह तस्वीरें शेयर की है, जिसके बाद से BJP ने इन तस्वीरों को लेकर के कटाक्ष करना शुरू कर दिया। सीधे तौर पर BJP के जो प्रवक्ता है प्रदीप भंडारी, उन्होंने कहा कि आखिर एक तरफ तो मौलाना Nomani ये कहते हैं वोट जिहाद को लेकर के कि जो लोग BJP को वोट करें उनका सोशल बाइकॉट कर दो, MVA के प्रत्याशियों का वो समर्थन करते हैं, और दूसरी तरफ voting से चंद घंटे पहले महाविकास अघाड़ी के कैंडिडेट उनसे मुलाकात करते हैं। आखिर महाराष्ट्र में चल क्या रहा है? क्या Rahul Gandhi, uddhav thackeray और शरद पवार नोमानी के साथ मिलकर के वोट जिहाद कर रहे हैं? दरअसल आपको बता दें कि प्रदीप भंडारी ने बाकायदा फरहाद अहमद का ये फोटो शेयर किया है। इसी के साथ ही प्रदीप भंडारी ने एक वीडियो मैसेज के जरिए महाविकास अघाड़ी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि MVA के उम्मीदवार फहाद अहमद ने voting से कुछ घंटे पहले मौलाना सज्जाद नोमानी से मुलाकात की। मौलाना सज्जाद नोमानी वही व्यक्ति हैं जिन्होंने वोट जिहाद और महाविकास अघाड़ी का समर्थन न करने वाले गैर मुसलमानों के सामाजिक बहिष्कार का आह्वान किया था। नाना पटोले की दूरी काम नहीं आएगी। मौलाना सज्जाद नोमानी और महाविकास अघाड़ी का गठबंधन खुलेआम दिखाई दे रहा है। महाराष्ट्र को इन सांप्रदायिक संविधान विरोधी, सनातन विरोधी ताकतों से बचाने के लिए महाविकास अघाड़ी को महाराष्ट्र की सत्ता से दूर रखना होगा।
मौलाना सज्जाद नोमानी के गठबंधन के साथ uddhav thackeray, शरद पवार और Rahul Gandhi सब मिलकर के काम कर रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि All India Muslim Personal Law Board के सदस्य सज्जाद नोमानी ने लिस्ट जारी कर मुसलमानों से वोट देने की अपील की है। नोमानी ने सिर्फ अघाड़ी प्रत्याशियों को ही समर्थन नहीं दिया है, बल्कि 22 मुस्लिम कैंडिडेट को भी समर्थन देने की अपील की है। नोमानी ने साफ तौर से कहा है कि जो BJP का साथ दे तो ऐसे लोगों का हुक्का पानी बंद होना चाहिए। BJP के खिलाफ महाविकास अघाड़ी को समर्थन देने वाले सिर्फ नोमानी ही नहीं है। इससे पहले उलेमा बोर्ड ने भी लेटर जारी कर अपनी मांगे रखी थी, जिस पर महाविकास अघाड़ी ने समर्थन की बात कही है। इसके साथ ही मराठी मुस्लिम संगठन ने भी लेटर जारी किया है। अब BJP इस मामले को लेकर के महाविकास अघाड़ी और विपक्ष पर लगातार हमलावर नजर आ रही है। समुदाय विशेष से एक खास पार्टी या प्रत्याशी को वोट देने की अपील को तुष्टिकरण की राजनीति बता रही है। तो वहीं विश्व हिंदू परिषद भी मौलाना नोमानी का ये जो बयान आया है उसके खिलाफ लगातार हमला बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि नोमानी का वीडियो सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है और दूसरी ओर देखने को मिला था कि सज्जाद नोमानी ने सीए का विरोध भी किया था और इसके विरोध में भारत बंद का उन्होंने आह्वान भी किया था। साल 2024 लोकसभा चुनाव में वो उस वक्त चर्चा में आए थे जब उन्होंने Rahul Gandhi को एक खत लिखा था और उनकी प्रशंसा भी की थी। वहीं दूसरी ओर आपको बता दें कि नोमानी के वोट जिहाद वाले बयान का मामला इलेक्शन कमीशन भी पहुंच गया है, जहां पर BJP नेता किरीट सोमैया ने मौलाना सज्जाद नोमानी के खिलाफ शिकायत भी दर्ज करवाई है और उनके खिलाफ सख्त एक्शन की मांग की है। लेकिन जिस तरीके से voting से चंद घंटे पहले महाविकास अघाड़ी के उम्मीदवार नोमानी से मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, उनकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर अपलोड करते हैं, तो इन तमाम चीजों को लेकर के महाराष्ट्र में इस वक्त BJP सवाल खड़े करते हुए दिखाई दे रही है। तो वहीं दूसरी ओर आपको बता दें कि BJP के सांसद मनोज तिवारी महाराष्ट्र पहुंचे, जहां पर उन्होंने BJP के समर्थन में चुनावी प्रचार किया। सुनिए मनोज तिवारी ने क्या कहा।
देखो, हम लोग ये नहीं सोचते कि हम एमपी हैं तो हम गली में नहीं जा सकते। हम अभी लगभग 1-1.5 किलोमीटर में पैदल चला हूं। मेरे हाथों में साइना जी का ये पर्चा है और लोगों ने हमसे मांगा, मुझे दे दो, मुझे दे दो। मेरे पास केवल 50 लिया मैंने कार्यालय से और बड़ी मुश्किल से 10-12 बचे हुए हैं। तो मैं ढूंढ ढूंढ के ऐसे लोगों को जो इसको बहुत अच्छे से समझे और लोगों को समझाए उसको दे रहा हूं। हम महाराष्ट्र में प्रचंड बहुमत से महायुति की सरकार बन रही है और इस बार साइना एनसी जी को यहाँ के लोग अपना विधायक बना करके उससे भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी के साथ इनको हमें लोगों की सेवा में लगाना है। देखिए, हर आदमी बात करता है एकता होनी चाहिए। हमारे देश के लोगों को एक होकर के सोचना चाहिए।
कई लोग इस नारे को निगेटिव बनाते हैं। एक है तो सेफ है का मतलब कि जो भी राष्ट्र को प्यार करने वाले लोग हैं वो एक साथ चलें, जो महाराष्ट्र को प्यार करने वाले हैं एक साथ चलें। कई लोगों का तो नियत ही लूट और झूठ है, तो उनको हटाना है, उन लोगों को आने नहीं देना है। आप देखिए, कोई बड़ी बात तो नहीं, थोड़े दिन पहले की बात है, जैसी एक दूसरी सरकार बनी थी, महाराष्ट्र में साधुओं की हत्या होने लगी रस्तों पे। क्या हम भूले हैं पालघर को? इसलिए अगर हम ये कहते हैं एक है तो सेफ है, ये बहुत अच्छी बात है, प्रधानमंत्री के मुंह से निकली है और हम सब महाराष्ट्र के सर्वांगीण विकास के लिए एक रहेंगे। नहीं, वो लोग पूरी तरह से अंदर अंदर बहुत बढ़ चुके हैं। अब उनके जो लोग उनका पटका लेके भी घूमते हैं ना, उनको भी लग गया है कि इनके साथ महाराष्ट्र सुरक्षित नहीं है, इनके साथ महाराष्ट्र का भविष्य नहीं। अरे मैं इतना ही कहना चाहता हूं, मैं कविताएं बनाता हूं और मैं कहता हूं कि 20 नवंबर के भोरे भोरे जगीहा, अरे निकल के घर काम धाम करे से पहले बुथवा पे भगीहा, अरे कमल के बटन दबा के महाराष्ट्र के बढ़ैहा, साइना एनसी के संग संग Narendra Modi के जितैहा। This is my.
आपको बता दें कि इससे पहले BJP के नेता किरीट सोमैया ने ही आरोप लगाया था कि कैसे 125 करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन हुआ है अननोन बैंक डिटेल से और ये Mumbai में बहुत बड़ी संख्या में पैसे आए हैं और इसको लेकर के उन्होंने एक बार पहले भी शिकायत दर्ज करवाई थी और ये कहा था कि कैसे महाराष्ट्र में वोट जिहाद को लेकर के बड़ी साजिश रची जा रही है, जिसके बाद ईडी ने कई जगहों पर रेड भी मारी थी। और अब सामने से देखने को मिलता है कि कैसे मौलाना सज्जाद नोमानी वोट जिहाद की बात करते हैं और ये तक कहते हैं कि जो लोग BJP का समर्थन करते हैं उनका हुक्का पानी बंद कर देना चाहिए। यानी कि पूरी तरीके से खास समुदाय का जो वोट बैंक है वो महाविकास अघाड़ी की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है और इसी को लेकर के BJP साफ तौर से कह रही है कि जब Rahul Gandhi संविधान की बात करते हैं, विपक्ष संविधान की बात करता है, तो आखिर ये तुष्टिकरण की राजनीति पर क्यों उतारू है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।